केशवपुरम जोन वार्ड अड़सठ पीतमपुरा गाँव में एक जाट समाज के युवक परवीन बेनीवाल ने मुकेश कुमार, जो कि एक सफ़ाई कर्मचारी है, ऑन ड्यूटी उसके साथ मारपीट की। मुकेश कुमार को सबके सामने पीटा गया। लोगों का कहना है कि यहाँ ऐसा सफ़ाई कर्मचारियों के साथ पहले भी कई बार हो चुका है। मुकेश कुमार ने परवीन बेनीवाल के खिलाफ रानीबाग थाने में एफआईआर दर्ज की, जहाँ अखिल भारतीय सफ़ाई मजदूर संघ की पूरी टीम मौके पर पहुँची, जिसमें कार्यकारिणी अध्यक्ष करमवीर मेहरोलिया जी, प्रदेश अध्यक्ष पवन पारचा जी, Delhi प्रदेश महामंत्री संजय दत्त कुंडिया जी और बाहरी क्षेत्र जिला अध्यक्ष और प्रदेश सचिव रवि गोली जी भी पहुँचे।
ये तेरे तू इसके पैर पकड़ के माफ़ी मांग तेरी माफ़ हो जाएगी। अभी पैर पकड़ के माफ़ी मांग इसकी वीडियो बना भाई।
आरोपी परवीन बेनीवाल ने थाने में पुलिस प्रशासन एसएचओ साहब साहब के सामने और सभी जो भी लोग वहाँ मौजूद थे सबके सामने मुकेश कुमार से माफ़ी मांगते हुए लिखित रूप में ये स्वीकार किया कि आगे से वह किसी भी सफ़ाई कर्मचारी के साथ इस तरह की कोई घटना को नहीं दोहराएगा। अगर उसने आगे भविष्य में इस घटना को दोबारा दोहराया तो उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। राष्ट्रीय कार्यकारिणी अध्यक्ष करमवीर मेहरोलिया जी ने सबके सामने परवीन बेनीवाल से मुकेश कुमार जी के पैर पकड़वाकर माफ़ी मंगवाई और परवीन बेनीवाल के परिवार जो उसके साथ में थे, उन्होंने भी हाथ जोड़कर मुकेश कुमार से और मुकेश कुमार के परिवार से माफ़ी मांगी। अखिल भारतीय सफ़ाई मजदूर संघ की पूरी टीम हमेशा पूरे देश में सभी सफ़ाई मजदूरों के लिए उनके हक के लिए आवाज़ उठाती है और उनको हक दिलाने के लिए लड़ती रहती है। राष्ट्रीय अध्यक्ष करमवीर मेहरोलिया जी हमेशा सभी सफ़ाई मजदूरों के हक के लिए हर जगह पहुँच जाते हैं और उन्हें उनका हक दिलाकर ही रहते हैं। देश में कई जगह ऐसी घटनाएँ लगातार सामने आ रही हैं जहाँ सफ़ाई सैनिकों के साथ मारपीट की जाती है, बेवजह उनको प्रताड़ित किया जाता है, उनका शोषण किया जाता है। आखिर ऐसा क्यों? जब पूरे देश में सफ़ाई सैनिक कोविड 19 के दौरान सभी की सुरक्षा के लिए अपने आप को ध्यान में ना रखते हुए ऑन ड्यूटी रहे, सभी की उन्होंने हेल्प की, तो उनके साथ ऐसा क्यों? आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें ताकि आपके विचार हम लोगों के साथ साझा कर सकें।